बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड हेलो एवरीवन। लास्ट क्लास के अंदर हम लोग uh, जो टॉपिक था financial statements of sole trader वो कर रहे थे विद एडजस्टमेंट्स, ठीक है। और आज की क्लास में हम एक और क्वेश्चन है जो करने जाएंगे और इस सवाल को ज़रा देखिएगा कि इस सवाल के अंदर एग्जामिनर हमसे क्या बात करता है। तो देखो यार सवाल, this is question number thirty four आपकी बुक के अंदर, ठीक है। अगर पेज नंबर है तो टू वन फोर है आपकी बुक में, हो सकता है बुक के वर्जन आगे पीछे होते हैं तो थोड़ा सा क्वेश्चन आगे पीछे हो सकता है। बोलता है Sheng is a sole trader, Sheng भाई हैं और ये एक sole trader है। The following balances were extracted from his books on thirtieth of September 2015। यानी कि इसका मतलब ये जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको दी गई है ये कब तक की है, थर्टीएथ ऑफ सितंबर 2015 तक की है। इसका मतलब इनका जो ईयर एंड होता है वो थर्टीएथ ऑफ सितंबर 2015 को एंड होता है। तो अगर मैं तुमसे बोलूं कि यार इसका जरा accounting पीरियड बना लो, तो तुम बोलोगे सर इसका ईयर एंड हो रहा है थर्टीएथ ऑफ सितंबर 2015 को, तो इसका ईयर स्टार्ट हुआ होगा फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2014 को, ठीक है। ये हो गया इसका एक accounting पीरियड जो हमें नजर आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, हम ट्रायल बैलेंस उठाते हैं और ट्रायल बैलेंस को देखना शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले ट्रायल बैलेंस के अंदर उसने आपको दिया रेवेन्यू कि भाई आपकी ऑर्गेनाइजेशन जो थी उसने रेवेन्यू कितना अर्न किया, थ्री वन फाइव थाउजेंड का रेवेन्यू अर्न किया। फिर उसके बाद बोलता है परचेजेस की आपने, और परचेज कितने की करी, वन सिक्सटी फाइव थाउजेंड की परचेजेस भी कर ली। फिर रिटर्न आउटवर्ड्स लिखा हुआ है, रिटर्न आउटवर्ड्स का मतलब अब हमें पता लग चुका है कि रिटर्न आउटवर्ड्स का मतलब परचेज रिटर्न होता है। फिर उसके बाद वेजेस एंड सैलरीज दी हुई है आपको, ये आपका एक एक्सपेंस है। <clears throat> फिर आपको मोटर व्हीकल एक्सपेंस दिया हुआ है, तो ये मोटर व्हीकल आप जो चलाते थे उसका कोई रनिंग एक्सपेंस है। फिर उसके बाद कमीशन रिसीवेबल, इसका मतलब आपको इतना कमीशन मिल चुका है या आप इतना कमीशन अर्न कर चुके हैं, ये कमीशन आपको मिल गया। फिर आगे लिखा हुआ है रेंट, तो आपने इतना रेंट पे कर दिया होगा। फिर आगे लिखा हुआ है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट। अब याद रखिएगा जो ट्रायल बैलेंस के अंदर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट दिया हुआ होता है, ये हमेशा मैंने आपको बताया है कि ये ओपनिंग प्रोविजन होता है। कौन सा प्रोविजन होता है ये? ओपनिंग प्रोविजन होता है, राइट। उसके बाद फिर आप आगे बढ़े तो आगे वो बोलता है बैंक लोन सिक्स परसेंट रीपेबल इन दो हज़ार उन्नीस, तीस हजार रुपए का। अभी तो हम जो सवाल कर रहे हैं वो दो हज़ार पंद्रह में हम खड़े में, तो हम ऐसे सोच रहे हैं कि दो हज़ार उन्नीस में जाके हमने लोन पे करना है, तो ये एक लॉन्ग टर्म लायबिलिटी है, और अगर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी है तो उसके ऊपर मुझे इंटरेस्ट भी पे करना होता है, और जो इंटरेस्ट मैं उसके ऊपर पे करूंगा वो कितना पे करूंगा, एनुअली, एनुअली सिक्स परसेंट में थर्टी थाउजेंड के ऊपर पे किया करूंगा। फिर उसके बाद आप आगे आ जाएं तो अगली चीज लिखी हुई है बैंक इंटरेस्ट पेड। अच्छा, इसका मतलब यह है कि आप इतना इंटरेस्ट पे कर चुके हैं, आप लोगों ने अभी तक कितना इंटरेस्ट पे कर दिया, ट्वेल्व हंड्रेड का। फिर उसके बाद आप आगे बढ़े तो आगे बोलता है इन्वेंट्री। अभी आपको ओपनिंग इन्वेंट्री दी हुई है क्योंकि डेट देखो ओपनिंग ही लिखी हुई है, और ट्रायल बैलेंस में जब भी इन्वेंट्री दी जाती है वो ओपनिंग इन्वेंट्री दी जाती है। फिर हीट एंड लाइट लिखा हुआ है, हीट एंड लाइट एक एक्सपेंस है। अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंस भी लिखा हुआ है उसने, तो ये अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हो गए। कुछ आपके बैंक के अंदर कैश पड़ा हुआ है वन नाइन फाइव डबल जीरो, आगे लिखा हुआ है डेबिट। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि तुम्हारे बैंक में पैसा रखा हुआ है कुछ। ट्रेड पेबल्स, ये आपकी कुछ करंट लायबिलिटी हैं। ट्रेड रिसीवेबल्स कुछ आपके करंट एसेट्स हैं। कुछ कैपिटल आपको गिवन है ओनर की इन्वेस्टमेंट जो बिजनेस में लगी हुई है। उसके बाद ड्राइंग्स आपको गिवन है एटीन थाउजेंड की। मोटर व्हीकल जो आपके पास है एक non-current एसेट, उसकी कॉस्ट कितनी है। फिक्सचर्स एंड फिटिंग्स जो आपके पास एक non-current एसेट है उसकी कॉस्ट कितनी है। और अब तक इस साल के शुरू होने तक, यानी कि इस डेट तक जो आपका साल शुरू हुआ था, इस साल ओपनिंग, इस साल आपके पास प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, वो प्रोविजन फॉर depreciation गिवन है मोटर व्हीकल का दस हजार रुपए और फिक्शन फिटिंग्स का अट्ठारह हजार रुपए। इसका मतलब यह है कि ये जो आपको प्रोविजंस दिए हुए हैं, ये कौन से प्रोविजंस दिए हुए होते हैं? ओपनिंग प्रोविजंस दिए हुए होते हैं। क्लोजिंग depreciation तो आप निकालोगे, ठीक है, ये आपको ओपनिंग प्रोविजंस दिए हुए होते हैं ट्रायल बैलेंस के अंदर। तो अब अगर आप नोटिस करें यहाँ पे, तो जितनी भी चीजें मैंने येलो से हाईलाइट करी हैं वो सारी वो चीजें हैं जो या तो आपकी इनकम्स हैं या एक्सपेंसेस हैं, तो वो आप अपनी Income Statement में रिकॉर्ड करेंगे। और जो चीजें मैंने रिकॉर्ड करी हैं, आ, क्या कहते हैं अपना ब्लू मार्क से मैंने उसको हाईलाइट करा है, तो वो चीजें हमारी Balance Sheet में रिकॉर्ड होने वाली चीजें हैं, क्योंकि वो assets, liabilities या कैपिटल रिलेटेड चीजें हैं। डन हो गई बात। अब ये तो हम लोगों ने एक ट्रायल बैलेंस देख लिया, ये पूरा ट्रायल बैलेंस हमारे सामने है। और अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग फर्दर मूव करेंगे और अब हम देखेंगे कि यार adjustments क्या क्या है। तो आ जाए adjustments देखना शुरू करते हैं। सबसे पहली adjustment number one, adjustment number one के अंदर बोलता है कि ऑन ट्वेंटी सिक्स ऑफ सितंबर 2015 goods had been purchased for 3000 cash, the transaction had not been recorded in the books. वो क्या बोल रहा है कि आप लोगों ने कुछ गुड्स थी वो खरीदी थी, बाय करी थी, परचेज करी थी कैश की बेसिस के ऊपर, यानी कि आपने तीन हजार रुपए कैश दिया था उन परचेजेस के लिए, और इस बात को आपने कहीं पे भी अपने पास रिकॉर्ड नहीं किया, अपनी किसी भी बुक्स के अंदर आपने इसको रिकॉर्ड नहीं किया हुआ। तो अब आप लोग क्या करेंगे, आप सोचें आप लोगों ने परचेज करी थी तो एंट्री क्या बननी चाहिए थी। आप बोलोगे सर एंट्री बननी चाहिए थी परचेजेस डेबिट, यहां पे बना लेते हैं परचेजेस डेबिट, कहां बनाऊं मैं, इधर बना लेता हूं परचेजेस। सर परचेजेस डेबिट होनी चाहिए थी थ्री थाउजेंड से, और आपका जो कैश या बैंक है वो आपका क्रेडिट होना चाहिए था। डन हो गई बात। सर यहां तो कैश लिखा हुआ है लेकिन आप बैंक क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि ट्रायल बैलेंस के अंदर मुझे कैश कहीं नजर नहीं आया, बल्कि कैश एट बैंक नजर आया, तो पेमेंट यहीं से ही होती होगी, ठीक है, तो मैंने बैंक लिख दिया डबल एंट्री में। अब इसको एडजस्ट किस तरीके से करोगे, एडजस्ट करने का तरीका क्या है? देखो एक परचेजेस करी थी वो तुमने रिकॉर्ड नहीं करी, आज तुमने उसको क्या करना पड़ेगा, परचेज को ऐड करना पड़ेगा या रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो तुम क्या करोगे, जो तुम्हें ऊपर सवाल के अंदर परचेजेस गिवन है, इन परचेजेस के अंदर यहाँ पे देखो वन सिक्सटी फाइव थाउजेंड की परचेजेस हैं, इसके अंदर थ्री थाउजेंड मजीद ऐड कर लोगे, क्योंकि ये थ्री थाउजेंड की ऐसी परचेज थी जो तुमने कभी रिकॉर्ड नहीं की हुई थी अपनी बुक्स के अंदर, उसने तुम्हें एडजस्टमेंट में ये बताया। लेकिन हर एडजस्टमेंट के दो इंपैक्ट्स पड़ते हैं, तो इसका दूसरा इंपैक्ट क्या पड़ेगा, ये जो आपने परचेजेस करी क्या ये उधार पे करी या पैसा देके करी? सर पैसा देके करी, तो तुम्हारे बैंक से पैसा माइनस हो जाएगा, और वो कितना माइनस हो जाएगा, थ्री थाउजेंड माइनस हो जाएगा। थ्री थाउजेंड क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। बात समझ आई? अच्छा जी, अब आगे आ जाइए जरा।
नेक्स्ट एडजस्टमेंट पढ़ते हैं। अगली एडजस्टमेंट बड़ी सिंपल सी दी हुई है, बोलता है कि भाई आपकी क्लोजिंग इन्वेंट्री जो है वो two double nine eight zero की है। मैंने बोला ठीक है, अब क्या करना है two double nine eight zero का? एग्जामिनर ने मुझे ये बोला कि यार आपकी जो परचेजेस हैं two double nine eight zero की, इसको आपने एडजस्ट करना है अपनी Income Statement में भी। तो जब आप Income Statement बना रहे होंगे तो Income Statement के अंदर कॉस्ट ऑफ सेल्स में क्लोजिंग इन्वेंट्री रिकॉर्ड करेंगे, और जब आप लोग अपनी Balance Sheet बना रहे होंगे तो Balance Sheet बनाते हुए इस क्लोजिंग इन्वेंट्री को current assets के अंदर मेंशन करेंगे, क्योंकि क्लोजिंग इन्वेंट्री तुम्हारी current assets होता है। That's it, इतना सा आपने ट्रीटमेंट करना है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं करना। आगे वो आपको बोलता है number 3, the rent included a payment of 6000 for 6 months ending December 2015। अब देखो इस बार उसने क्या बोला तुम्हें, इस बार उसने ये बोला कि यार आपका जो ऊपर रेंट है ना, देखो आप ऊपर आके देखो, यहाँ पे आपको रेंट दिया हुआ था, रेंट नजर आ रहा है आपको ऊपर, ये देखो ये रहा रेंट। बोलता है जो रेंट है ना 15,000 रुपए का, इसके अंदर एक ऐसी अमाउंट है जो कि 6,000 की इंक्लूडेड है, यानी इस 15,000 के अंदर वो 6,000 भी इंक्लूडेड है जो आपने पेमेंट करी है फॉर 6 मंथ्स एंडिंग दिसंबर 2015। अब इसको करने का या इसको आसान तरीके से समझने का तरीका, टाइमलाइन वाला तो एक तरीका मैं आपको पिछली क्लासेस में समझा चुका, वो तो एक मैंने आपको एक डिटेल देनी थी बैकग्राउंड म्यूजिक। आज अगर मैं आपसे बोलूं कि यार इसको आप डायरेक्टली कैसे सॉल्व कर सकते हो, तो आप ये बोलोगे कि यार सर मसला ये है कि ये जो पेमेंट है ना ये 6,000 की है, ये आपने जो पेमेंट करी है 6000 की, ये ओवरऑल जो आपने पेमेंट करी है ये 6 मंथ्स की करी है। कितने मंथ्स की करी है? 6 मंथ्स की। तो अगर मैं इसको 6 से डिवाइड कर दूं तो क्या मुझे पता लग जाएगा कि मैं हर महीने जो मैंने ये पेमेंट करी है, हर महीने मैंने कितनी पेमेंट करी है? 1000 रुपए के हिसाब से पेमेंट करी है। तो 6 महीने की पेमेंट कितनी बन गई? 6000 रुपए बन गए। अब वो ये बोलता है कि यार ये जो पेमेंट है ना ये आपने करी हुई है दिसंबर तक की। कब तक की करी हुई है? दिसंबर तक की। लेकिन मुझे ये बात पता है कि मेरा जो ईयर है वो एंड हो जाता है सितंबर में, तो सितंबर से आगे मैंने जितनी भी पेमेंट करी होगी, क्या मैं बोल सकता हूं वो सारा रेंट मेरा प्रीपेड हो जाएगा। सोचे आज मेरा ईयर एंड हो रहा है सितंबर में, आज सितंबर 30 तारीख है और मैंने दिसंबर तक की पेमेंट कर दी, तो सितंबर से आगे मैंने जितनी पेमेंट करी होगी वो सारी पेमेंट क्या कहलाएगी? प्रीपेड पेमेंट कहलाएगी। तो अब अगर मैं तुमसे बोलूं कि यार जरा काउंट करो कितने मंथ्स का प्रीपेड अमाउंट पे किया है तुमने, तो सितंबर तक तो मसला नहीं था, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर 3 महीने ऐसे हैं जो तुम्हारे इस accounting पीरियड में फॉल नहीं करते। सर एक दफा दोबारा रिपीट करें, देखो इसने बोला था कि जो तुम्हारा रेंट है ना, मैं थोड़ा सा ऐसे कर देता हूँ, ये जो तुम्हारा ऊपर रेंट दिया हुआ है ना, ये रेंट 15,000 रुपए का, इसके अंदर 6,000 रुपए की एक ऐसी अमाउंट है जो तुमने दिसंबर तक की पे करी हुई है और वो 6 मंथ्स की पेमेंट थी, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि वो जो पेमेंट है 6 मंथ्स की जो तुमने पेमेंट करी है, तुम उठाओगे 6,000 और उसको डिवाइड कर दोगे 6 से, तो तुम्हारे पास आंसर आ जाएगा 1,000। अब मुझे ये मालूम करना है कि इस 1000 जो है, ये जो वैल्यू मेरे पास आ रही है, इसमें से मैंने कितने मंथ्स का प्रीपेड पेमेंट करा हुआ है, कितने मंथ्स का मैंने एक्स्ट्रा पे करा हुआ है। तो आप बोलोगे सर हमारा ईयर एंड हो जाता है सितंबर में और इन्होंने दिसंबर तक की पेमेंट करी हुई है, तो सितंबर से आगे जितने भी मंथ्स बनते हैं वो सारा प्रीपेड है। तो सितंबर के बाद अगला महीना कौन सा आता है? अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। तो क्या मैं बोल सकता हूं कि मैंने 3 मंथ्स का प्रीपे करा हुआ है? तो मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा, मल्टीप्लाई बाय 3, तो मुझे पता लग जाएगा कि मेरा प्रीपेड रेंट कितना है। तो आ जाएं इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, कैलकुलेटर उठाते हैं और ये वैसे तो आंसर थ्री थाउजेंड ही आएगा, लेकिन six thousand divided by six into three आपके पास आ जाएगा तीन हजार। इसका मतलब तीन हजार रुपए क्या है, तीन हजार रुपए तुम्हारा रेंट प्रीपेड है। इसको डायरेक्टली सॉल्व करने का सबसे आसान और टाइम सेविंग तरीका यही होता है। आपको बोलेगा सिक्स मंथ्स की पेमेंट हुई हुई है ना, तो टोटल जो भी पेमेंट हुई हुई है उसको डिवाइड कर दो सिक्स है, और फिर ये देखो कि कितने मंथ्स की एक्स्ट्रा पेमेंट करी हुई है। तो तुम बोलो तुम्हारा ईयर एंड हो रहा है सितंबर में, तो सितंबर से आगे जितनी भी पेमेंट करी हुई होगी, जितने भी मंथ्स की पेमेंट करी होगी, वो सारी की सारी क्या बन जाएगी, प्रीपेड पेमेंट बन जाएगी। बात समझ आई? तो अब यहां पे मुझे ये पता लग गया कि मेरा रेंट प्रीपेड कितने का है, थ्री थाउजेंड का। तो मैं जब अपनी Income Statement बना रहा हूंगा तो Income Statement बनाते हुए इस पंद्रह हजार में से तीन हजार रुपए माइनस कर दूंगा, क्योंकि ये क्या है, प्रीपेड रेंट है। और याद रखिएगा ये तीन हजार रुपए फिर मैं बाकी दूसरी जगह कहां ले जाके रिकॉर्ड करूंगा, एक तो Income Statement से मैंने माइनस कर दिए तीन हजार रुपए, दूसरी बात ये मेरा प्रीपेड एक्सपेंस है, तो जो मेरे प्रीपेड एक्सपेंस होते हैं वो मेरे करंट एसेट्स होते हैं, तो मैं अपनी Balance Sheet बनाते हुए इनको करंट एसेट्स के अंदर मेंशन कर दूंगा। दो इंपैक्ट्स नजर आ गए, एक Income Statement में से तीन हजार माइनस करें, दूसरा Balance Sheet के अंदर करंट एसेट में इस तीन हजार रुपए को रिकॉर्ड कर दिया। Why? Because this is your prepaid expense and prepaid expense तो मेरे एसेट्स होते हैं, तो इसको एसेट्स के अंदर मेंशन करूंगा। तो सर कौन से एसेट्स? बेटा करंट एसेट्स के अंदर मेंशन करोगे तो करंट एसेट में ये मेंशन हो जाएगा। I hope कि ये वाली जो एडजस्टमेंट मैंने यहां पे पढ़ी ये आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप क्लियर हो चुकी होगी। अगली चीज वो बोलता है कि यार आपका other operating expenses were accrued. अब अक्रूड का मतलब क्या है कि यार ये वो एक्सपेंसेस है तुमने अभी तक पे नहीं किए, ये तुम्हारे बिजनेस में इनकर हो गए, ये खर्चा हो चुका है, लेकिन तुमने अभी तक इसका पेमेंट नहीं करा है, तुमने अभी तक इसका पैसा नहीं दिया है, तो अब इसकी ट्रीटमेंट कैसे करोगे? बड़ी सिंपल सी बात है, तुम अपनी Income Statement में जाओगे और वहां देखोगे अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। तो हमें यहाँ पे अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस नजर आ रहे हैं, सब लोग देखें यहाँ पे अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंस नजर आ रहे हैं सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड के, यानी कि मैं अभी तक जो एक्सपेंस पे कर चुका हूं वो सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड का पे कर चुका हूं, लेकिन मुझे ये पता लगा कि इलेवन हंड्रेड का मजीद एक्सपेंस है जो इनकर हुआ है और वो मैंने अभी तक पे नहीं किया। तो Income Statement में मैं तो रियल एक्सपेंस रिकॉर्ड करता हूं, Income Statement के अंदर तो इस साल के असल खर्चे रिकॉर्ड किए जाते हैं, Income Statement में वो खर्चे रिकॉर्ड नहीं किए जाते जो इस साल आपने पे किए हैं, बल्कि वो रिकॉर्ड किए जाते हैं जो इन, इस साल इनकर्ड हुए हैं, इस साल खर्चा हुआ है। लेट सपोज मेरा रेंट है दस लाख रुपए, मैंने दस लाख रुपए में से पे कर दिया खाली आठ लाख रुपए, तो दो लाख रुपए अभी भी रहता है। तो मैं Income Statement में एक्सपेंस कितना शो करूंगा, दस लाख रुपए पूरा शो करूंगा, क्योंकि इस साल का खर्चा दस लाख बनता था, मैंने भले आठ लाख पे करा है, तो दो लाख रुपए की मेरे ऊपर क्या बन जाएगी, एक लायबिलिटी बन जाएगी। तो यहां पे भी आपने क्या करना है, आपने यहां पे लाके इलेवन हंड्रेड को, अ, इस सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड के अंदर ऐड कर देना है, इलेवन हंड्रेड को ऐड कर देना है किसके अंदर, सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड के अंदर। नाउ अब अगर आप आगे नोटिस करें तो ये इलेवन हंड्रेड की जो आपकी अमाउंट है, एक तो आप ये Income Statement में एडजस्ट कर देंगे, इसका दूसरा इंपैक्ट कहां पड़ेगा सर, ये इलेवन हंड्रेड जो है ना ये हमने पे करना है फ्यूचर के अंदर, क्योंकि ये हमारे ऊपर एक ऑब्लिगेशन है, ये हमारे ऊपर एक लायबिलिटी है। तो देयरफॉर जब आप Balance Sheet बना रहे होंगे सर, तो Balance Sheet बनाते हुए इसको अपनी करंट liabilities में जरूर मेंशन कर लीजिएगा 1100 को, क्योंकि ये एक्सपेंस आपने अभी तक पे नहीं किया है। तो दो इंपैक्ट हो गए। नंबर वन, एक्सपेंसेस में अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में 1100 ऐड हो जाएगा, और दूसरा इंपैक्ट क्या बताया मैंने कि Balance Sheet में एक करंट लायबिलिटी क्रिएट हो जाएगी। This is the actual concept जो आप लोगों ने दिमाग में रख के आगे चलना है। डन हो गई बात। अब आगे सुने नेक्स्ट एडजस्टमेंट। अगली एडजस्टमेंट वो ये बोलता है number 5, commission receivable is 2500 outstanding. इसका मतलब क्या है? सबसे पहले तो कमीशन रिसीवेबल का मतलब क्या है? कमीशन रिसीवेबल का मतलब ये होता है कि यार आपका कुछ कमीशन था जो आपको मिलना था। अब मुझे जो कमीशन मिलना था उसमें से मुझे अभी तक जो कमीशन मिल चुका है वो मिल चुका है मुझे 12,500 का, 12,500 का कमीशन मैं रिसीव कर चुका हूं। सर ट्रायल बैलेंस में जो वैल्यूज लिखी होती है इनका असल मतलब क्या होता है? देखो एक चीज याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, गौर से सुनना। ट्रायल बैलेंस में जितने भी एक्सपेंसेस होंगे ना और जितनी भी इनकम्स होंगी, ये जितने भी एक्सपेंसेस या जितनी भी इनकम्स लिखी हुई है, ये जो ट्रायल बैलेंस में इनकी वैल्यू लिखी हुई है ये वो वैल्यूड है, या तो तुम इनको पे कर चुके हो या अगर कोई इनकम है तो इसको तुम रिसीव कर चुके हो। तो मैं रेंट अब तक कितना पे कर चुका था? 15,000 रुपए का, लेकिन उसमें से पता लगा 3,000 रुपए का प्रीपेड है तो माइनस कर दिया। मैं अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस कितना पे कर चुका था? 7,100 का, लेकिन मुझे पता लगा 1,100 का मजीद आउटस्टैंडिंग है तो मैंने उसको क्या कर दिया? ऐड कर दिया। इसी तरीके से यहां पे जो मेरा कमीशन रिसीवेबल है, अभी तक मुझे कमीशन कितना मिल चुका है? 12,500 का मिल चुका है, लेकिन अभी भी, अभी भी मुझे ये पता लगा कि 2500 का जो कमीशन है वो स्टिल रिसीव करना है मेरा, मुझे रिसीव करना है क्योंकि वो क्या है, वो आउटस्टैंडिंग है। इसका मतलब ऐसे समझें कि यार मैंने किसी बंदे को सर्विसेज दी थी 10,000 रुपए की, कितने की सर्विसेज दी? 10,000 रुपए की। उस बंदे ने मुझे 8,000 रुपए दे दिए। कितने पैसे दे दिए अब तक? 8,000 रुपए। तो अब अगर मैं तुमसे ये बोलूं कि यार मेरी इस साल इनकम हुई कितनी है, 8,000 या 10,000, आप बोलोगे सर आपने पैसा जो अर्न किया है वो तो 10,000 है, लेकिन आपको मिले अभी तक कितने हैं? 8,000 रुपए। मजीद कितने मिल रहे हैं? 2,000 रुपए। तो मेरी टोटल इनकम कितनी होगी इस साल? 10,000 रुपए की Income Statement में जाएगी। तो अब मैं क्या करूंगा, अब जरा सुनिएगा यहां पे बात को गौर से। इस 2,500 के साथ, इस 2,500 के साथ मैं क्या करूंगा, मैं इसको अपने कमीशन रिसीवेबल के अंदर लाके ऐड कर दूंगा, क्योंकि ये भी मेरी इनकम ही है 2,500 की। लेकिन ये इनकम मुझे अभी तक मिली नहीं है, ये इनकम मुझे अभी मिलनी है, ये पैसा 2,500 मुझे अभी रिसीव होना है, because this 2,500 is outstanding amount, therefore ये पैसा मैंने रिसीव करना है, ये मेरे लिए एक रिसीवेबल है, तो मैं इसको करंट एसेट्स में ले जाके रिकॉर्ड कर दूंगा अपनी Balance Sheet में। दो इंपैक्ट्स हो गए। पहला इंपैक्ट मैंने अपनी इनकम्स में इस 2500 को ऐड कर लिया, क्योंकि अक्रूअल कॉन्सेप्ट ये कहता है कि ये मत देखो कि तुम्हें कितनी इनकम मिली है, तुम ये देखो तुमने कितनी इनकम अर्न करी है, कितनी इनकम कमाई है। तो मैंने टोटल कमाई कितनी करी है, 1200 प्लस 2500, टोटल कमाई Income Statement में रिकॉर्ड करूंगा, ऐड करूंगा। लेकिन इस 2500 की जो अमाउंट है इस, इसको मुझे अभी तक रिसीव नहीं हुआ है, ये अमाउंट मुझे अभी तक मिली नहीं है, तो ये मैंने रिसीव करनी है इन फ्यूचर, तो मैं इसको क्या बोल दूंगा, ये मेरा एक रिसीवेबल है, और रिसीवेबल्स जो होते हैं वो कहां रिकॉर्ड होते हैं, करंट एसेट्स के अंदर जाके रिकॉर्ड होते हैं। क्लियर हो गई बात? बात समझ आई? ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं इनको बहुत ध्यान से सुनना, मेरी बात, मेरी आवाज, एक एक चीज आपको क्लियर होनी चाहिए। डन। आगे सुने जरा, अगली एडजस्टमेंट है बच्चों वाली, बोलता है कि भाई depreciation is to be charge on all non current assets own at the end of the year. Motor vehicle के ऊपर आपने चार्ज करना है 20% पर एनम, अ, आरबीएम के थ्रू, और, अ, फिक्शन फिटिंग पे 15% एसएलएम के थ्रू। और हमारा ये सवाल जो है, अच्छा नीचे एक और एडजस्टमेंट भी है, अभी पहले ये वाली एडजस्टमेंट करते हैं। भाई आपने depreciation कैलकुलेट करनी है, याद रखिएगा जो पहली depreciation आपने कैलकुलेट करनी है मोटर व्हीकल की, ये किस मेथड के थ्रू करनी है, आरबीएम यानी कि रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड। और रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड का फॉर्मूला क्या होता है, net book value multiply by percentage, जो भी आपको सवाल के अंदर गिवन होती है, जैसे कि इसमें 20% है, इससे हमें क्या पता लग जाती है एनुअल depreciation, क्योंकि पीछे आप पूरा depreciation का टॉपिक पढ़ के आ चुके हो, तो ये आपको बड़ा आसान लगेगा। अब अगर हम ऊपर बात करें कि यार मोटर व्हीकल की depreciation कैसे निकालें, तो भाई बड़ी सिंपल बात है। मोटर व्हीकल की पहले तो तुम निकाल लो नेट बुक वैल्यू, तो तुम्हें पता है उसकी कॉस्ट कितनी है, तुम्हें पता है उसकी प्रोविजन फॉर depreciation कितनी है, तो पहले तुम क्या कर लो उसकी नेट बुक वैल्यू निकाल लो। सर कैसे निकालेंगे, एक दफा निकाल के बताएं। भाई कॉस्ट है 50,000 की, तो यहां पे लिखो 50,000, इसमें से माइनस कर दो प्रोविजन फॉर depreciation, वो कितनी है सर वन, अ, टेन थाउजेंड है, तो इसमें से माइनस कर दो 10,000, तो बेटा बचा कितना सर, बच गया 40,000। तो बेटा ये 40,000 जो है ना, ये 40,000 आ गई तुम्हारे पास नेट बुक वैल्यू, ये क्या आ गई तुम्हारे पास नेट बुक वैल्यू, और इसको तुम क्या कर दो परसेंटेज से मल्टीप्लाई कर दो in order to get the annual depreciation. Sir percentage कितनी लगाएं, बेटा सवाल में वो खुद बताएगा कितनी परसेंटेज से डेप्रिशिएट करता है एसेट्स को, 20% से करता है, तो इसके ऊपर आप लगा देंगे 20%, तो आपके पास इस साल का depreciation एक्सपेंस आ जाएगा। तो 40,000 into 20 divided by 100, so it is 8,000. Now this 8,000 will be recorded in the income statement as an depreciation expense. पहला इंपैक्ट तो ये पड़ेगा इसका, पहला इंपैक्ट क्या पड़ेगा कि 8,000 इस साल की तुम्हारी depreciation है किसकी, मोटर व्हीकल की। और जब तुम Balance Sheet बना रहे होगे तो Balance Sheet के अंदर जो तुम्हारा प्रोविजन फॉर depreciation था 10,000 का, उसके अंदर 8,000 ऐड करके टोटल Balance Sheet में 18,000 की प्रोविजन फॉर depreciation रिकॉर्ड करोगे, क्योंकि प्रोविजन फॉर depreciation तुम्हें क्या बताता है, अब तक की टोटल depreciation, अब तक तुम कितना टोटल एसेट को डेप्रिशिएट कर, कर सक, कर चुके हो जब से तुमने इसको खरीदा था। तो जब से मैंने इस एसेट को खरीदा था तब से लेके इस साल के शुरू तक मैं इसको 10,000 का डेप्रिशिएट कर चुका था, और इस साल मैंने इसको 8,000 रुपए का और डेप्रिशिएट कर दिया, तो मेरा जो टोटल एसेट डेप्रिशिएट हो चुका है वो कितना हो चुका है 18,000 का। ये 18,000 स्ट्रेट अवे कहां चला जाएगा, तुम्हारी Balance Sheet में non-current assets में जाके रिकॉर्ड करेंगे। और 8,000 को तुम कहां रिकॉर्ड करोगे, ये 8,000 तुम्हारा चला जाएगा Income Statement के अंदर।
बात समझ आई? ये Income Statement में चला जाएगा। क्लियर हो गई बात आप लोगों को यहां तक? अच्छा जी, अब आ जाएं नेक्स्ट depreciation पे। फिक्सचर्स एंड फिटिंग्स के ऊपर उसने बोला है कि वो 15% डेप्रिशिएट करता है और मेथड कौन सा यूज कर रहा है? Straight line method. Straight line method का मतलब क्या होता था? स्ट्रेट लाइन का मेथड का फॉर्मूला होता था S L M is equal to cost of asset multiply by rate is equal to annual depreciation, यही फॉर्मूला होता था। अब तुमने यहां पे फिक्सचर एंड फिटिंग्स की जो depreciation निकालनी है वो कॉस्ट से मल्टीप्लाई करके निकालनी है। तो कॉस्ट कितनी है? 24,000 की कॉस्ट है और इस कॉस्ट के ऊपर लगा दीजिए आप 15%, तो कितना आंसर आ जाएगा निकाल लेते हैं, अ, 24,000 into 15 divided by 100, तो बेटा ये आ जाएगा 3600। तो इसकी जो depreciation जाएगी, फिक्सचर एंड फिटिंग्स की जो Income Statement में depreciation रिकॉर्ड करोगे वो कितनी रिकॉर्ड करोगे? 3600। और Balance Sheet के अंदर तुम्हारा पहले से फिक्सचर एंड फिटिंग 18,000 का डेप्रिशिएट हो चुका था इस साल के शुरू तक। इस साल तुमने मजीद एसेट को डेप्रिशिएट करा 3600 से, तो इसमें 18,000 ऐड कर लो, तो Balance Sheet के अंदर आप टोटल जो depreciation रिकॉर्ड करेंगे प्रोविजन फॉर depreciation 21,600, यानी कि आप ये बताओगे Balance Sheet में कि अब तक इस साल के आखिर तक मेरा जो एसेट है वो 21,600 से टोटल डेप्रिशिएट हो चुका है। डन हो गई बात। तो ये आप लोगों ने एडजस्टमेंट कर ली किसकी? Depreciation की भी, कि किस तरीके से ये सारी चीजें काम कर रही होंगी। फिर उसके बाद आप आगे आ जाएं तो अगली चीज यहां पे लिखी हुई है नेक्स्ट बात। अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, इसको सुनिएगा, ये आप लोगों के लिए शायद आप फर्स्ट टाइम इस टाइप की एडजस्टमेंट आई होगी। सबसे पहले वो आपको बोलता है कि trade receivables of 2000 are irrecoverable. क्या बोलता है? साल के आखिर में हमें ये पता लगा कि 2000 रुपए के bad डेट हो गए हैं। साल के आखिर में हमें ये पता लगा कि 2000 के bad डेट हो गए। तो भाई ये तो बड़ी सिंपल सी बात है कि यार जब आप अपनी Income Statement बना रहे होंगे, जब आप अपनी Income Statement बना रहे होंगे और Income Statement के अंदर जब आप अपने एक्सपेंसेस रिकॉर्ड कर रहे होंगे तो एक्सपेंसेस रिकॉर्ड करते हुए एक bad डेट या इररिकवरेबल डेट का एक्सपेंस भी रिकॉर्ड कर लेंगे 2000 का। पहली बात तो उसने ये बता दी आपको। सर ये तो एक बात हो गई। दूसरा इंपैक्ट क्या होगा बेटा, जब आप Balance Sheet बना रहे होंगे ना, अब यहां पे देखिएगा, जब आप Balance Sheet बना रहे होंगे और Balance Sheet बनाते हुए जब आप अपने current assets रिकॉर्ड कर रहे होंगे और current assets में जब आप अपने ट्रेड रिसीवेबल्स रिकॉर्ड करेंगे तो ट्रेड रिसीवेबल्स रिकॉर्ड करने के लिए आपको ऊपर देखना पड़ेगा आपके ट्रेड रिसीवेबल्स कितने के हैं। तो यहां पे आप आके देखें आपको ट्रेड रिसीवेबल्स दिए हुए हैं 34,000 के। तो आप उस 34,000 के ट्रेड रिसीवेबल्स में से कितना bad डेट हो गया सर? 2,000 का bad डेट हो गया। तो 2,000 माइनस करने के बाद अपनी Balance Sheet के अंदर ट्रेड रिसीवेबल्स जो मेंशन करेंगे वो 32,000 के करेंगे। बात समझ आई? यानी कि सर 2,000 रुपए का bad डेट हो गया, वो Income Statement में रिकॉर्ड करेंगे और Balance Sheet में ट्रेड रिसीवेबल में से 2,000 रुपए माइनस कर देंगे। सर समझ गए।
बात समझ आ गई। दो इंपैक्ट पड़ेंगे ना, एक इंपैक्ट पड़ेगा Income Statement में, तो दूसरा इंपैक्ट, अ, जो Income Statement में इंपैक्ट पड़ रहा है वो bad डेट है, एक एक्सपेंस चार्ज कर रहे हो, और दूसरा इस एक्सपेंस चार्ज होने की वजह से क्या चीज कम हुई, तुम्हारे ट्रेड रिसीवेबल्स कम हो गए। ठीक है, तो ट्रेड रिसीवेबल्स को कम कर लोगे। आगे बोलता है the provision for doubtful debt is to be maintained at 5% of remaining trade receivables. अब तुम ये बताओ कि तुम्हारे रिमेनिंग ट्रेड रिसीवेबल्स हैं कितने? सर हमारे रिमेनिंग ट्रेड रिसीवेबल्स ना 32,000 के बचे। कितने बचे? 32,000 के। बेटा इस 32,000 के ऊपर 5% का प्रोविजन चार्ज कर लो सबसे पहले तो। कितना आता है 32,000 का, अ, 32,000 का 5%, सो इट इज 1600। कितना आ रहा है? 1600। ये 1600 आ गया तुम्हारे पास प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, यानी इस साल का प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट कितना है? 1600। लेकिन अब तुमने क्या करना होता है, याद रखिएगा मैं हमेशा से सिखाता आया हूं, जब तुमने ये provision for doubtful debt calculate कर लिया, अब तुम इसका क्या करोगे? पहला काम तुम ये देखोगे, मैं यहां पे ट्रीटमेंट बता रहा हूं, provision, provision for doubtful debt. तुम सबसे पहले ये देखोगे कि यार तुम्हारा जो प्रोविजन है वो इंक्रीज हो गया है या डिक्रीज हो गया है। तो भाई करंट ईयर का जो प्रोविजन है वो तुम्हारा आया है, इस साल का जो प्रोविजन तुमने कैलकुलेट करा वो आया 1600। अब तुम इसको कंपेयर करोगे लास्ट ईयर के प्रोविजन से। सर ये लास्ट ईयर का प्रोविजन कहां से मिलेगा हमें? बेटा ट्रायल बैलेंस में ओपनिंग प्रोविजन पहले से दिया हुआ था। अगर आओ ऊपर आके देखो तो ओपनिंग प्रोविजन हमें दिया हुआ था कितने का? Opening provision was 1000, opening provision was 1000। तो तुम पहले कंपैरिजन करोगे कि यार लास्ट ईयर का प्रोविजन वाज 1000, करंट ईयर का प्रोविजन है 1600। तो अब मुझे बताओ कि तुम्हारा प्रोविजन बढ़ गया या कम हो गया? सर प्रोविजन इंक्रीज हो गया। Last year provision for doubtful debt 1000 का था, इस साल प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट 1600 का आया है। तो इसका मतलब सर ये इंक्रीज इन पीवीडी हो गया, और इंक्रीज इन पीवीडी कितने से हो गया? 600 का। तो ये 600 तुम कहां ले जाके रिकॉर्ड करोगे? सर इसको हम अपनी Income Statement में रिकॉर्ड कर देंगे। सर ये तो हो गया एक इंपैक्ट, दूसरा इंपैक्ट बताएं इसका क्या पड़ेगा। तो बेटा याद रखिएगा जब आप अपनी Balance Sheet के अंदर ट्रेड रिसीवेबल्स रिकॉर्ड कर रहे होंगे, जब आप अपनी Balance Sheet के अंदर ट्रेड रिसीवेबल्स रिकॉर्ड कर रहे होंगे तो इसी के नीचे लिखेंगे less provision for doubtful debt, और आप वहां पे माइनस करेंगे 1600। सर 1600 क्यों, 600 क्यों नहीं? बेटा याद रखिएगा जो भी परसेंटेज लगा के आंसर आता है ना, जो भी परसेंटेज लगा के आंसर आता है आपके पास ट्रेड रिसीवेबल्स के ऊपर, वो आपका इस साल का प्रोविजन होता है। तो इस साल का जो प्रोविजन है वो 1600 है, तो वो 1600 आप रिकॉर्ड करेंगे। कहां पे रिकॉर्ड करेंगे? अपनी ट्रेड रिसीवेबल्स के नीचे, बिल्कुल Balance Sheet के नीचे इसको क्या कर देंगे? सब्ट्रैक्ट कर देंगे, और उसके बाद आपके पास आंसर आ जाएगा। इसमें से 3200 माइनस करते हैं, 32,000 सॉरी, तो ये आपके पास जो आंसर बनेगा ट्रेड रिसीवेबल्स, जो आपके पास नेट ट्रेड रिसीवेबल्स बनेंगे Balance Sheet के अंदर, वो 3400 के बनेंगे। बात समझ रहे? अब आप लोगों ने क्या करना है, ये सारी एडजस्टमेंट्स को आप यूज करते हुए हम, अ, अ, अपनी Income Statement और अपनी Balance Sheet बनाएंगे। ठीक है, तो ये सारी एडजस्टमेंट्स थी, ये हमने कर ली, और अब हम अपनी Income Statement और Balance Sheet की तरफ जाते हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं और अब बनाते हैं Income Statement, ठीक है। अच्छा, अब ये Income Statement बनाने के लिए सबसे पहले आपको किस चीज़ की जरूरत पड़ेगी? सर हमें सबसे पहले तो जरूरत पड़ेगी सेल्स की। तो भाई सेल्स उठाएं और सेल्स उठा के यहाँ पे लाके लिख दें। तो आपके पास सवाल के अंदर जो सेल्स गिवन है वो कितने की है? 315,000 की है। तो यहाँ पे 315,000 की हम सेल्स मेंशन करते हैं। तो खोलें Income Statement, बनाना स्टार्ट करें और साथ साथ सेल्स को रिकॉर्ड करिएगा, कैलकुलेटर्स अपने पास रखिएगा। अब हमारे पास सेल्स जो है वो है कितने की? सेल्स हमारे पास है 315,000 की। तो मैं क्या करूंगा, 315,000 की सेल्स यहां पे लाके रिकॉर्ड कर दूंगा। अच्छा, सवाल में कोई सेल्स रिटर्न थी नहीं, तो अब मैं कहां चला जाऊंगा? अब मैं नेक्स्ट हेडिंग बनाऊंगा जिसका नाम होगा कॉस्ट ऑफ सेल्स। तो अब आ जाएं कॉस्ट ऑफ सेल्स के अंदर बात करते हैं। कॉस्ट ऑफ सेल में सबसे पहले क्या रिकॉर्ड करेंगे? सर कॉस्ट ऑफ सेल्स में सबसे पहले जो आप रिकॉर्ड करते हैं वो ओपनिंग इन्वेंट्री होती है। तो sir opening inventory is 36800 की, तो हम क्लोजिंग इन्वेंट्री, वो ओपनिंग इन्वेंट्री यहां पे रिकॉर्ड करते हैं। Opening inventory is 36800, done. अब क्या करेंगे भाई, देखो परचेजेस थी तो परचेजेस रिकॉर्ड करेंगे, लेकिन याद है आपको कि 3000 रुपए की ऐसी परचेज थी जो तुमने अपनी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं की हुई थी, तो वो 3000 रुपए ऐड करके रिकॉर्ड करोगे। ये वाली बात याद रखना क्योंकि ये एडजस्टमेंट थी 3000 की, राइट। तो अब हम लोगों ने क्या करना है, अब हम लोग अपनी परचेजेस रिकॉर्ड करेंगे। परचेज रिकॉर्ड करने के लिए हमारे पास जो परचेज गिवन है वो कितने की है, 165,000 की। उसमें कितना ऐड कर लेंगे हम लोग, 3000 ऐड करके और उसके बाद 168,000 को Income Statement में रिकॉर्ड करेंगे। अच्छा याद रखिएगा सवाल के अंदर एक परचेजेस के साथ साथ परचेज रिटर्न्स भी गिवन थी और वो कितने की थी, 2600 की थी। तो इसको परचेजेस में से क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो अब आप लोग लिखें अपने पास परचेज रिटर्न्स, और ये जो परचेज रिटर्न्स है ये कितने की है, 2600 की है। अब इसके अलावा हमारे पास और कुछ भी कॉस्ट ऑफ सेल से रिलेटेड क्लोजिंग इन्वेंट्री को हटा के और कुछ भी नहीं था। तो अब हम लोग क्या करेंगे, this plus this minus this हमारे पास आ जाएगी गुड्स अवेलेबल फॉर सेल। तो हम गुड्स अवेलेबल फॉर सेल निकालेंगे कि हमारे पास कितनी गुड्स थी अवेलेबल इस साल बेचने के लिए। तो भाई मेरे पास साल के शुरू में इतनी गुड्स पड़ी हुई थी, फिर मैंने इतनी गुड्स और खरीद ली और इतनी गुड्स मैंने वापस कर दी। तो मेरे पास जो अवेलेबल गुड्स आएंगी वो आएंगी 20200 की। ये मेरी क्या है, गुड्स अवेलेबल फॉर सेल, यानी कि इस पूरे साल मेरे पास जो गुड्स अवेलेबल थी बेच, बेचने के लिए वो कितने की थी, two zero double two double zero की। अब इसमें से मेरे पास बच कितनी गई, तो अब मैं क्लोजिंग इन्वेंट्री रिकॉर्ड करूंगा। तो भाई क्लोजिंग इन्वेंट्री मुझे सवाल के अंदर कितने की दी हुई है, क्लोजिंग इन्वेंट्री इज 2980 की। तो अब मैं क्या करूंगा, 2980 की क्लोजिंग इन्वेंट्री रिकॉर्ड करूंगा। तो आ जाए 298, जो भी हमारे पास कितना था ये two nine, uh, two double nine eight zero की, तो two double nine eight zero की हम क्लोजिंग इन्वेंट्री रिकॉर्ड करेंगे। अब अगर तुम नोटिस करो तो ये गुड्स थी मेरे पास अवेलेबल बेचने के लिए और ये वो गुड्स हैं जो मेरे पास बच गई हैं, बिकी नहीं है। तो कितनी गुड्स बिक चुकी होंगी उसी को कहा जाता है कॉस्ट ऑफ सेल्स। सर दोबारा बोलें, ये मेरे पास गुड्स थी अवेलेबल फॉर सेल, इस पूरे साल मेरे पास ये गुड्स थी बेचने के लिए अवेलेबल। इसमें से मेरे पास साल के आखिर में बच कितनी गई, इतनी बच गई, तो बिक कितनी गई होंगी, जितनी बिक गई होंगी उसको मैं कहूंगा कॉस्ट ऑफ सेल्स। तो जो मेरी कॉस्ट ऑफ सेल्स आएगी, जब आप इन दोनों को आपस में नेट कर लेंगे, नेट का मतलब सब्ट्रैक्ट कर लेंगे, तो आपके पास जो आंसर आएगा क्लोजिंग, uh, इन्वेंट्री माइनस करने के बाद ये आपके पास आ गई कॉस्ट ऑफ सेल्स, यानी कि जो आपने सामान बेचा है उसकी कॉस्ट इतनी है। Now in order to calculate gross profit आप क्या करेंगे, सेल्स में से कॉस्ट ऑफ सेल्स को माइनस कर देंगे और आपको पता लग जाएगा आपका प्रॉफिट कितना हुआ। भाई सामान बेचा कितने का, इतने का। वो सामान जो तुमने तीन, तीन लाख पंद्रह हजार का बेचा वो तुम्हें पड़ा कितने का था, one seven triple two zero का मुझे पड़ा था और मैंने उसको बेचा थ्री वन फाइव थाउजेंड का, तो मैंने प्रॉफिट कितना अर्न कर लिया। तो मैं gross profit कैलकुलेट करूंगा, this minus this is equal to one four two seven eight zero का। क्लियर हो गई बात यहां तक? पहले आप लोग यहां तक आ जाएं, यहां तक कॉपी कर लें, फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। इसको गौर से देख लीजिएगा, ये सेक्शन जहां तक मैंने अभी तक बनाया है ना, यहां से लेके सेल से लेके gross profit तक जो सेक्शन होता है इसको कहा जाता है ट्रेडिंग सेक्शन। ये कौन सा सेक्शन होता है? ट्रेडिंग सेक्शन, यानी कि ये Income Statement का ट्रेडिंग सेक्शन का पार्ट है। यहां पे आपने अपनी ट्रेडिंग दिखाई है। ट्रेडिंग का मतलब होता क्या है? ट्रेडिंग का मतलब होता है buying and selling of goods. तो मैंने यहां पे buying and selling of goods की है और उससे मुझे प्रॉफिट आ गया। This is called trading account, this is called trading account. Now once मैंने अपना gross profit रिकॉर्ड कर लिया, अब मैं ये देखूंगा क्या मेरे पास कोई इनकम्स थी बिजनेस के अंदर। हाँ, मुझे एक इनकम नजर आई थी और वो जो इनकम मुझे नजर आई थी वो कितनी नजर आई थी? कमीशन रिसीवेबल। याद है आपको? कमीशन रिसीवेबल में मुझे कितना कमीशन रिसीव हो गया था? 12,500 का, लेकिन मजीद कितना और रिसीव करना था? 2500 का। तो मैं क्या करूंगा, 12,500 प्लस 2500 करके अपनी एक अदर इनकम मेंशन करूंगा। तो अब ये कैसे करेंगे, मैं अपना यहां पे आऊंगा और यहां पे आके लिखूंगा add other income. Add other income किस तरीके से, एक हेडिंग डालेंगे और यहां पे इनकम का नाम लिखेंगे और उस इनकम का नाम क्या है, कमीशन रिसीवेबल। अब इसको रिकॉर्ड कैसे करूंगा? भाई रिकॉर्ड करने का तरीका यह है कि मैं एग्जामिनर को बोलूंगा भाई मेरे, मुझे रिसीव हुआ था 12,500 लेकिन 2500 अभी तक रिसीव नहीं हुआ, लेकिन वो भी मेरी इनकम का पार्ट है, तो मेरी टोटल इनकम इन दोनों को ऐड करके शो की जाएगी। तो मैं दोनों को लिख के आपस में एडिशन ऐसे शो करूंगा। सामने वर्किंग शो करना बड़ी जरूरी होती है पेपर के अंदर आपके लेवल के ऊपर, तो, तो इसको लाजमी शो कीजिएगा। और उसके बाद फिर आप इधर टोटल लाके लिख दें gross profit के नीचे। और अब आपके पास इनकम आई हुई थी 15,000 रुपए की और gross profit था one forty two seven fifty. इन दोनों को आपस में क्या कर लें, ऐड कर लें। इन दोनों को आपस में क्या कर लें, प्लस कर लें। तो इन दोनों को प्लस कर लोगे तो तुम्हें टोटल तुम्हारी, अ, वैल्यू पता लग जाएगी कितनी आ रही है, और इन दोनों को ऐड करके आंसर आ जाएगा one double seven eight zero. यहां तक मैं क्या क्या कर चुका, cost of cost of sales का section complete, gross profit calculate complete, other income सिर्फ एक ही थी सवाल में सर, और कोई इनकम नहीं है, अदर इनकम नहीं है ना, देखो ना कहां है और अदर इनकम, कोई और इनकम नजर आ रही है तुम्हें यहाँ पे? कोई रेंट रिसीव हुआ, कोई डिक्रीज इन पीबीडी हुआ, कोई गेन ऑन डिस्पोजल हुआ, ऐसी कोई इनकम मुझे नजर नहीं आ रही। तो जब कोई ऐसी इनकम नजर नहीं आ रही तो मेरे पास एक ही इनकम थी, मैंने उसको लाके रिकॉर्ड कर दिया। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं अपनी Income Statement को कंटिन्यू करूंगा और मैं अगली हेडिंग लिखूंगा लेस एक्सपेंसेस।
अब ये जो मैं लेस एक्सपेंसेस लिखूंगा तो यहां पे मैं अपने एक्सपेंसेस देखना शुरू करूंगा। भाई सबसे पहले मेरे पास कौन सा एक्सपेंस है, तो यहां पे टॉप से शुरू करें। भाई रेवेन्यू तो कोई एक्सपेंस नहीं है, परचेजेस रेवेन्यू एक्सपेंडिचर है बट कॉस्ट ऑफ सेल्स में जाता है। रिटर्न आउटवर्ड जो है वो आपका कॉस्ट ऑफ सेल्स में चला गया। तो पहला एक्सपेंस मुझे नजर आया वेजेस एंड सैलरीज, और आपको पता है वेजेस एंड सैलरीज से रिलेटेड कोई एडजस्टमेंट भी नहीं थी, तो मैं क्या करूंगा, सीधा सीधा वेजेस एंड सैलरीज उठाऊंगा और थर्टी फोर एट हंड्रेड का वेजेस एंड सैलरीज अपने पास रिकॉर्ड कर लूंगा। तो ये आप लोग का यहां तक कॉपी हो जाना चाहिए, डन। और उसके बाद फिर अब हम वेजेस एंड सैलरीज रिकॉर्ड करेंगे। तो वेजेस एंड सैलरीज में कितनी रिकॉर्ड करूं सर? वेजेस एंड सैलरीज थर्टी फोर एट हंड्रेड की है और इसकी कोई एडजस्टमेंट नहीं है, तो आपने कुछ भी नहीं करना, आपने थर्टी फोर एट हंड्रेड को डायरेक्टली रिकॉर्ड कर देना है। तो हम यहां पे लाएंगे और थर्टी फोर एट हंड्रेड रिकॉर्ड कर देंगे, पहला एक्सपेंस। दूसरा एक्सपेंस पे चलें, अगला एक्सपेंस कौन सा है? यहां पे लिखा हुआ है मोटर व्हीकल एक्सपेंस। तो ये जो आपका मोटर व्हीकल एक्सपेंस है सत्रह हजार दो सौ का, इससे रिलेटेड भी कोई एडजस्टमेंट नहीं थी, तो सत्रह हजार दो सौ का motor vehicle expense directly record कर दिया जाएगा। फिर उसके बाद आप इससे आगे बढ़ें तो इससे आगे आप जैसे ही जाएंगे तो अगला एक्सपेंस आपको क्या नजर आएगा? अगला एक्सपेंस हमें नजर आएगा रेंट, क्योंकि कमीशन जो है वो तो इनकम थी। अगला एक्सपेंस हमें नजर आएगा रेंट, लेकिन आपको पता है इस रेंट में से तीन हजार रुपए रेंट क्या था, प्रीपेड था, तो मैं पंद्रह हजार में से तीन हजार माइनस करके बाकी के बारह हजार रुपए का रेंट रिकॉर्ड करूंगा अपने पास, क्योंकि तीन हजार रुपए मैंने एक्स्ट्रा पे कर दिया था, ये तो फॉलोइंग ईयर का एक्सपेंस है, ये तो मैंने अगले साल का पे कर दिया है, नवंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, अगले तीन महीने का मैंने पे कर दिया। आज तो सितंबर है, तो मैं सितंबर तक के एक्सपेंसेस रिकॉर्ड करूंगा और वो कितने आएंगे, वो आएंगे फिफ्टीन थाउजेंड माइनस थ्री थाउजेंड, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड का। तो ट्वेल्व थाउजेंड के हम क्या करेंगे, ट्वेल्व थाउजेंड का हम रेंटल एक्सपेंस अपने पास रिकॉर्ड करेंगे। क्लियर हो गई बात? आगे सुने अगली चीज क्या है। देखो यार अगली चीज जो है ना आपके पास, अगला एक्सपेंस अगर आप देखें तो यहां पे हमारे पास अगला एक्सपेंस लिखा हुआ है बैंक इंटरेस्ट पेड। लेकिन एक मेरी बात याद रखना, मेरी एक बात याद रखना, क्योंकि बैंक इंटरेस्ट पेड पे बच्चा हमेशा कंफ्यूज होता है, क्योंकि बैंक इंटरेस्ट पेड को लेके एग्जामिनर जो है ना वो जरा साइलेंट होता है, जरा खामोशी इख्तियार करता है। सोचो तुमने लोन जो लिया था वो कितने का लिया था, थर्टी थाउजेंड का लिया था, और उसके ऊपर तुम्हें इंटरेस्ट कितना पे करना था, इंटरेस्ट तुम्हें पे करना था सिक्स परसेंट का। तो अगर मैं तुमसे बोलूं कि यार जरा कैलकुलेटर पे लिखो थर्टी थाउजेंड, लिखो सब लोग कैलकुलेटर पे, थर्टी थाउजेंड का लोन है और उसके ऊपर मैंने इंटरेस्ट पे करना है सिक्स परसेंट का, तो आंसर कितना आ रहा है सर? हमारे पास तो आंसर आ रहा है एटीन हंड्रेड। कितना आंसर आ रहा है? एटीन हंड्रेड। तो मेरा बेटा मुझे बताओ इस साल का तुम्हारा बैंक लोन इंटरेस्ट कितना है? एटीन हंड्रेड। तुमने पे कितना किया है? ट्वेल्व हंड्रेड। इसका मतलब अभी तक तुमने कितना पे नहीं किया हुआ? सिक्स हंड्रेड। इतनी बात समझ आती है? दोबारा रिपीट कर रहा हूं, थर्टी थाउजेंड के लोन पे छह परसेंट का इंटरेस्ट देना था तुमने, थर्टी थाउजेंड के लोन पे छह परसेंट का इंटरेस्ट बनता है एटीन हंड्रेड। लेकिन यहां पे नीचे लिखा हुआ है कि तुमने जो लोन इंटरेस्ट पे किया है वो सिर्फ और सिर्फ कितना करा है, ट्वेल्व हंड्रेड करा है। इसका मतलब सिक्स हंड्रेड का लोन इंटरेस्ट अभी तक रिकॉर्ड नहीं हुआ हुआ। तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि ये सिक्स हंड्रेड का लोन इंटरेस्ट मैंने अभी तक पे नहीं किया? पे नहीं किया का मतलब ये नहीं है कि मैंने पे नहीं करना, इसका मतलब यह है कि मैं आगे जाके दो चार दिन में, एक महीने में मैं पे कर दूंगा। तो ये मेरे ऊपर एक करंट लायबिलिटी बन गई, मेरे ऊपर एक उधार चढ़ गया छह सौ रुपए का बैंक के ऊपर, क्योंकि बैंक को मैंने क्या करना है, इंटरेस्ट पे करना है। Now the first question is, मेरी Income Statement में इंटरेस्ट एक्सपेंस कितना रिकॉर्ड होना चाहिए? सर आप रिकॉर्ड करेंगे इस साल का असल खर्चा।
आप रिकॉर्ड करेंगे इस साल का असल खर्चा। तो इस साल का असल खर्चा है कितना सर? इस साल का असल खर्चा 1800 बनता है, तो अपनी Income Statement में 1800 रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। तो फिर हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग इसको अपनी Income Statement में रिकॉर्ड कर लेते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे बैंक इंटरेस्ट। अब बैंक इंटरेस्ट आपका कितना बनेगा, 30,000 का 6%, तो यहाँ पे कितना रिकॉर्ड करोगे, पूरा 18%। लेकिन आप याद रखिएगा 18% बोल रहा हूँ, 1800। आपने इस 1800 में से 1200 पहले से पे किया हुआ है, तो आपका जो रिमेनिंग 600 होगा ये आपकी करंट लायबिलिटी बन जाएगा, जो आप अपनी Balance Sheet में जाकर रिकॉर्ड करेंगे। याद रखिएगा इस बात को, ठीक है। तो इसका, अ, 1200 में से आपने 1200 पे कर दिया आउट ऑफ 1800, तो आपके पास रिमेनिंग कितना आया, 600। ये आपका कहाँ चला जाएगा, ये आपका चला जाएगा करंट लायबिलिटीज में। और Income Statement में कितना रिकॉर्ड करोगे, पूरा एक्सपेंस इस साल का, विच इज 1800। Clear enough. अच्छा जी, अब उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो अगली चीज यहाँ पे आप देखें तो अगला एक्सपेंस लिखा हुआ है हीट एंड लाइट। अच्छा, हीट एंड लाइट से रिलेटेड भी कोई आपके पास एडजस्टमेंट नहीं है, तो इसको डायरेक्टली रिकॉर्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे हीट एंड लाइट रिकॉर्ड कर लें 6500 का, बच्चों वाली बात है, आगे आ जाइए जरा। अगली चीज है अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंस। याद रखिएगा अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंस से रिलेट क्या था कि आपने 7100 का पे किया हुआ था और 1100 का आपका अक्रूड था, तो इन दोनों को ऐड करके अपनी Income Statement में शो करेंगे। तो यहाँ हम लिखेंगे, अ, अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस, और जो कि 7100 हमने पे किया हुआ था जिसमें 1100 अक्रूड है वो भी ऐड करेंगे, और इन दोनों का टोटल 8200 हम अपनी Income Statement के अंदर रिकॉर्ड कर देंगे। क्लियर हो गई बात। उसके बाद फिर आप हीट एंड लाइटिंग के बाद आप आगे आ जाएं तो आपको और कोई एक्सपेंस यहाँ पे नजर आ रहा है, सॉरी हीट एंड लाइट बोल रहा हूँ, अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंस के बाद नहीं सर हमें तो नजर नहीं आ रहा, लेकिन आपको याद है हम लोगों ने जब नीचे ये एडजस्टमेंट करना शुरू करी थी तो ये एडजस्टमेंट करते हुए हमें एक बात पता लगी थी कि एक bad डेट एक्सपेंस भी हुआ है जो आप Income Statement में रिकॉर्ड करेंगे। तो अब आप लोग क्या करें, इस bad डेट एक्सपेंस को रिकॉर्ड करें अपने पास। अब ये जो bad डेट एक्सपेंस है ये कितने का है सर, ये 2000 का है, तो बेटा इस 2000 को अपनी Income Statement में रिकॉर्ड कर लो, डन। उसके बाद फिर अगला एक्सपेंस कौन सा रिकॉर्ड करेंगे सर? अब तुम लोगों ने क्या किया था, प्रोविजन फॉर, uh, डाउटफुल डेट निकाला था। अब तुम्हारा provision for doubtful debt bad debt के बाद कितना आया था, 600 का आया था। तो ये 600 का increase in provision for doubtful debt आया था ना, और ये कैसे आया था, 1600 इस साल का प्रोविजन था, लास्ट ईयर का प्रोविजन ट्रायल बैलेंस में दिया हुआ था 1000 का, दोनों को आपस में माइनस करा कितना बना, सिक्स, uh, 6000 बन गया, तो ये सिक्स, uh, 600 बन गया। तो ये 600 तुम्हारा इंक्रीज इन प्रोविजन अपनी, uh, Income Statement में लिख दोगे। तो यहाँ पे आओ और अगला एक्सपेंस रिकॉर्ड करो, इंक्रीज इन प्रोविजन। ओपनिंग कितना था आपका 1000 और क्लोजिंग कितना है 1600, तो आपका इंक्रीज कितने से हो गया 600 से, तो आप 600 अपनी Income Statement के अंदर मेंशन कर देंगे। उसके बाद फिर आपने अगली चीज क्या करी थी, ये वाली एडजस्टमेंट के अलावा एक एडजस्टमेंट और थी जिसमें आपने अपने इनकम, अ, वो depreciation एक्सपेंसेस कैलकुलेट किए थे। तो आप लोगों ने मोटर व्हीकल का depreciation एक्सपेंस कैलकुलेट किया था 8000 का, और फिक्शन फिटिंग का depreciation एक्सपेंस कैलकुलेट किया था 3600 का। तो ये भी दोनों एक्सपेंसेस हैं, ये भी Income Statement में जाएंगे। तो पहले मोटर व्हीकल का depreciation एक्सपेंस रिकॉर्ड कर लें। किस तरीके से रिकॉर्ड करेंगे, आ, आपके पास जो भी नेट बुक वैल्यू बन रही थी वो कितनी बन रही थी, 40,000 हमने निकाली थी ना। नेट बुक वैल्यू कितनी आई थी 40,000, और 40,000 पे कितना परसेंट लगाया था 20%, तो कितना आंसर आया था 8,000। तो मैं 8,000 की depreciation रिकॉर्ड कर दूंगा। इसी तरीके से अगली अगर आप चीज देखें तो अगली चीज मैंने फिक्शन फिटिंग्स को डेप्रिशिएट करा था 3600 से, तो मैं 3600 का रिकॉर्ड कर लूंगा इसको यहाँ पे लाके।
ये कैलकुलेशन करी और ये मैंने रिकॉर्ड कर लिया। अब ये मेरे सारे एक्सपेंसेस हो चुके हैं, ऊपर से लेके टॉप टू बॉटम मेरे सारे एक्सपेंसेस हो चुके हैं। और अब मैं क्या करूंगा, इन सबका टोटल निकाल लूंगा और वो आ जाएगा 94,700। ये जो 94,700 आ रहा है इसको मैं अपनी इनकम से कंपेयर कर लूंगा कि मेरा प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है। तो इसको कंपेयर करके मैं प्रॉफिट या लॉस निकालूंगा तो मेरा प्रॉफिट आ जाएगा 63080 का। This is the complete income statement. इसको गौर से देख लीजिएगा, इसके अंदर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। ये आपने पूरा फर्स्ट सेक्शन बनाया Income Statement का, ठीक है, gross profit और अदर इनकम्स तक, और यहाँ पे आपने अपने सारे एक्सपेंसेस को मेंशन कर दिया। डन हो गई बात। अब आप लोग अगली चीज क्या रिकॉर्ड करेंगे, अब आप अगली चीज बनाएंगे Statement of Financial Position, जिसको हम Balance Sheet कहते हैं, जिसमें हम सबसे पहले लिखेंगे non-current assets. अब non-current assets मेरे पास दो थे सवाल के अंदर, देखो एक है पहला मोटर व्हीकल, तो पहले मोटर व्हीकल का लिखते हैं। मोटर व्हीकल का जो पहला कॉलम होगा इसमें मोटर व्हीकल की कॉस्ट लिखी जाएगी। तो मोटर व्हीकल की जो कॉस्ट थी वो कितनी थी, 50,000 थी। तो यहाँ पे लाके मैं कितना रिकॉर्ड कर दूंगा, 50,000 रिकॉर्ड कर दूंगा। दूसरे कॉलम में अब तक जो मेरा एसेट टोटल डेप्रिशिएट हो चुका है वो कितना हो चुका है वो मैं रिकॉर्ड करूंगा। तो कैसे पता लगेगा, इस साल के शुरू में कितना डेप्रिशिएट हो चुका था, एट थाउ-, वो इले-, अ, 10,000। इस साल मैंने और कितना डेप्रिशिएट करा, 8,000 का। तो टोटल depreciation अब तक कितनी हो चुकी है, अब तक इसकी प्रोविजन फॉर depreciation कितनी लग चुकी है, 18,000। तो यहां पे मैं क्या करूंगा, 18,000 लिखूंगा और नेट बुक वैल्यू निकालने के लिए इन दोनों को आपस में क्या कर दूंगा, माइनस। तो 50,000 माइनस 18,000 will be the net book value 32,000। अगला non-current asset मेरे पास कौन सा था, अगला non-current asset मेरे पास था फिक्सचर्स एंड फिटिंग्स। तो फिक्सचर एंड फिटिंग्स लिखेंगे। फिक्सचर्स एंड फिटिंग्स की कॉस्ट कितनी थी, 24,000, तो कॉस्ट मेंशन करेंगे 24,000 की। ये अब तक टोटल कितना डेप्रिशिएट हो चुका है, तो सर ये टोटल डेप्रिशिएट हो चुका था आपका 21,600 का। साल के शुरू में 18 का डेप्रिशिएट हुआ हुआ था, अ, depreciation हुआ हुआ था और अभी आपने 3600 का मजीद डेप्रिशिएट कर दिया, तो टोटल twenty six one hundred, twenty one six hundred का डेप्रिशिएट हो गया, तो वो लिख देंगे। और इन दोनों को माइनस करेंगे आपस में तो नेट बुक वैल्यू आ जाएगी। और कोई non-current asset था नहीं तो इनका टोटल निकाल लेंगे। तो मेरे पास जो टोटल non-current asset आएंगे वो इन दोनों को ऐड करके आ जाएंगे 34400 के। क्लियर हो गई बात। अब जो नेक्स्ट हेडिंग बनेगी उसका नाम होगा current asset. जो current assets की हेडिंग मैं बनाऊंगा तो current assets में मैं सबसे पहले रिकॉर्ड करता हूं क्लोजिंग इन्वेंट्री। तो मेरे पास क्लोजिंग इन्वेंट्री कितनी है, 29980 की, तो मैं यहां पे लाके क्लोजिंग इन्वेंट्री रिकॉर्ड करूंगा 29980 की। अब उसके बाद अगली चीज मैं यहां पे रिकॉर्ड करूंगा ट्रेड रिसीवेबल्स। लेकिन याद रखिएगा जो आपके ट्रेड रिसीवेबल्स थे, यहां पे याद रखिएगा जो आपके ट्रेड रिसीवेबल्स थे 34,000 के, इसमें से 2,000 के क्या हो गए थे, bad debt हो गए थे। तो मैं कितने मेंशन करूंगा, 32,000 के मेंशन करूंगा। यहां पे मैंने नीचे ये बात करी थी कि मैं ट्रेड रिसीवेबल्स अपने कितने शो करूंगा, 32,000 के, क्योंकि 34 में से 2,000 के क्या हो गए, bad debt. जब भी bad debt adjustment में दिया हुआ हो तो ट्रेड, ट्रेड रिसीवेबल में से माइनस किया जाता है, और अगर bad debt ट्रायल बैलेंस में ही होता तब मैं माइनस नहीं करता क्योंकि वो ऑलरेडी एडजस्टेड होता। ठीक है, तो अब मैं यहाँ पे लिखूंगा ट्रेड रिसीवेबल्स, ठीक है, और जो मेरे ट्रेड रिसीवेबल्स आएंगे उसमें 34 में से 2000 माइनस कर दूंगा तो ये 32,000 आ जाएगा। इसमें से मैं क्या करूंगा, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट जो मेरा इस साल का आया था वो मैं माइनस कर दूंगा। वो कितना आया था, 1600 का आया था, तो यहां पे मैं 1600 प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट माइनस करके नेट ट्रेड रिसीवेबल सामने ले जाके लिख दूंगा 3400 के। क्लियर हो गई बात। अब उसके बाद मैं अगली चीज यहाँ पे क्या लिखूंगा, अब मैं देखूंगा क्या मेरे पास कोई अदर रिसीवेबल्स है। अदर रिसीवेबल्स का मतलब क्या होता है, अदर रिसीवेबल्स का मतलब होता है कोई प्रीपेड एक्सपेंसेस या अक्रूड इनकम। अब देखो इस सवाल में मेरे पास दोनों चीजें थी, मेरे पास एक प्रीपेड एक्सपेंस भी था, जरा नोटिस कीजिएगा, मेरे पास एक प्रीपेड एक्सपेंस भी था थ्री थाउजेंड का, ये क्या है, प्रीपेड एक्सपेंस, और एक मेरे पास अक्रूड इनकम भी थी। आपको पता है प्रीपेड एक्सपेंस हो या अक्रूड इनकम हो, ये मैं आपको पीछे एक टॉपिक में अक्रूवल एंड prepayments के टॉपिक में ये पूरी चीज क्लियर करवा के आ चुका हूं कि ये दोनों चीजें ही मेरे लिए एक तरीके से रिसीवेबल है, एक तरीके से मेरा अपना ही पैसा है, तो मैं इसको करंट एसेट मानूंगा। तो मैं अपने अदर रिसीवेबल्स के अंदर इन दोनों को थ्री थाउजेंड को और ट्वेंटी फाइव हंड्रेड को ले जाके ऐड करके रिकॉर्ड कर दूंगा। तो three thousand plus twenty five hundred, तो मेरी टोटल जो अदर रिसीवेबल्स हैं वो कितने के हैं, फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड के हैं। उसके बाद मैं अगली चीज रिकॉर्ड करूंगा कैश एट बैंक। अब याद रखिएगा कैश एट बैंक के साथ एक काम हुआ था कि उसमें से थ्री थाउजेंड की परचेज करी थी जो आपने माइनस नहीं करी हुई थी, तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ में से तीन हज़ार माइनस करके रिकॉर्ड करेंगे, तो यहां लिखेंगे कैश एट बैंक और उन्नीस हज़ार पाँच सौ में से तीन हज़ार माइनस करेंगे और जो भी आपका सोलह हज़ार पाँच सौ का वैल्यू बनता है वो यहां पे लाके रिकॉर्ड कर देंगे। दैट्स इट, ये आपके सारे करंट एसेट्स भी हो गए, ये सारे आपके करंट एसेट्स भी आ गए। इनका टोटल निकाल लें तो करंट एसेट्स का टोटल ये आ गया और नॉन करंट एसेट का टोटल ये आ गया। अब आपने अगर इन दोनों को दोनों को आपस में ऐड कर लिया तो आपके पास क्या आ जाएगा, टोटल एसेट्स पता लग जाएंगे। तो आ जाओ टोटल एसेट्स निकाल लेते हैं। तो मेरे जो टोटल एसेट्स बन रहे हैं वो इन दोनों को ऐड करके वो one one six seven eight zero के बन रहे हैं। क्लियर हो गई बात? तो यहां तक आपके पास ये जितनी भी मैंने बातें करी हैं, जितनी भी मैंने चीजें करी हैं, आपको सब कुछ क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। मेरी आधी Balance Sheet बन चुकी है। अब मैं क्या करूंगा, मैं अब नेक्स्ट फेज के ऊपर जाऊंगा और जो मेरा नेक्स्ट फेज है वो क्या है, अब मैं अगली एक हेडिंग बनाऊंगा टोटल इक्विटी एंड liabilities की। तो ये आप लोगों ने यहां तक आई होप के साथ साथ आप कॉपी करते गए होंगे, ये सारी चीजें आपकी कॉपी हो गई होंगी। अब हम अगली हेडिंग बनाएंगे जिसका नाम होगा टोटल इक्विटी एंड liabilities और उसमें सबसे पहले रिकॉर्ड करेंगे ओपनिंग कैपिटल। अब ओपनिंग कैपिटल अगर तुम देखो तो कितने का है, पंद्रह हजार रुपए का, तो पंद्रह हजार रुपए का ओपनिंग कैपिटल लिख दो सीधा सीधा। फिर अगली चीज तुम लिखोगे net profit. अब net profit तुम ऊपर Income Statement से निकाल के आ चुके हो और वो कितना था, six, six three zero eight zero. तो यहाँ पे net profit को ऐड कर दो, तो यहाँ पे लिखो ऐड net profit और six three zero eight zero का net profit लिख दो। फिर इसमें से तुम लेस करोगे ड्रॉइंग्स। ड्रॉइंग्स कितनी है, एटीन थाउजेंड की, तो एटीन थाउजेंड की हमेशा ड्रॉइंग्स लेस करेंगे आप और वो आपके पास जो भी इनको ऐड लेस करके आंसर आएगा उसको मैं कहूंगा क्लोजिंग कैपिटल। तो आपका जो क्लोजिंग कैपिटल आएगा वो कैसे आएगा, इन सबको आपस में ऐड लेस करके, this plus this minus this is equal to closing capital. तो क्लोजिंग कैपिटल कितना बन जाएगा, सिक्स डबल जीरो एट जीरो का बन जाएगा। क्लियर हो गई बात। अब वंस हमने ये काम कर लिया तो अब हम देखेंगे क्या हमारे पास कोई लॉन्ग टर्म लायबिलिटी थी, जैसे कि कोई बैंक लोन वगैरह। हाँ बिल्कुल था। बैंक लोन कितने का था, बैंक लोन वाज थर्टी थाउजेंड। तो यहाँ पे हम लाएंगे और थर्टी थाउजेंड का एक बैंक लोन मेंशन करेंगे। और अब आपको पता है जब मैं क्लोजिंग कैपिटल के अंदर बैंक लोन को ऐड कर दूंगा, यानी इन दोनों को जब मैं आपस में ऐड कर दूंगा तो मुझे पता लग जाएगा मेरे बिजनेस का कैपिटल इंप्लॉइड कितना है। कैपिटल इंप्लॉइड का मतलब होता है टोटल इन्वेस्टमेंट तुम्हारे कारोबार में कितनी लगी हुई है। तो ओनर ने अपनी जेब से कितना पैसा लगाया हुआ है, इतना, मार्केट से पैसा उठा के कितना लगाया हुआ है, इतना। तो टोटल जो कैपिटल इंप्लॉइड है वो कितना बनता है, nine double zero एट जीरो का ये टोटल इन्वेस्टमेंट हुई हुई है तुम्हारे कारोबार के अंदर। ये टोटल इन्वेस्टमेंट, ये टोटल पैसा लगाया हुआ है तुमने कारोबार में। ओनर ने अपनी जेब से कितना लगाया हुआ है, ये। ओनर ने बैंक से उठा के कितना पैसा लगाया हुआ है, ये। दोनों को मिला के टोटल पैसा कारोबार में कितना इन्वेस्टेड है, ये। तो this is called capital employed. And once capital employed is calculated, now the last part is to, uh, make the heading of current liabilities. तो अब हम करंट लायबिलिटीज की एक हेडिंग बनाएंगे और करंट लायबिलिटीज की हेडिंग बना के सबसे पहले लिखेंगे पहली करंट लायबिलिटी जिसका नाम है ट्रेड पेबल्स। अब ये जो हमारे ट्रेड पेबल्स हैं ये हमें सवाल के अंदर डायरेक्टली शराफत से एग्जामिनर ने दिए हुए थे और वो कितने के दिए हुए थे, पच्चीस हजार रुपए के। तो मैं यहाँ पे लाके ट्रेड पेबल्स मेंशन कर दूंगा पच्चीस हजार के। फिर उसके बाद मैं अगली चीज मेंशन करूंगा अदर पेबल्स। अब अदर पेबल्स क्या होते हैं? अदर पेबल्स का मतलब होता है अक्रूड एक्सपेंसेस एंड प्रीपेड इनकम्स। अब अगर तुम नोटिस करो तो मेरे पास क्या कोई अक्रूड एक्सपेंस थे? दो थे। कैसे सर? देखें, सबसे पहला अक्रूड एक्सपेंस ये था कि मेरा जो, अ, अदर ऑपरेटिंग एक्सपेंस था उसका ग्यारह सौ रुपए मैंने अभी तक पे नहीं किया हुआ था। पहला अक्रूड एक्सपेंस ये है। और दूसरा पता है क्या है, ये बैंक का जो इंटरेस्ट है वो एटीन हंड्रेड बनता था और मैंने सिर्फ बारह सौ पे किया हुआ है, तो छह सौ रुपए का ये भी अनपेड है, ये भी अनपेड है, ये भी मेरी एक करंट लायबिलिटी है और ये भी अनपेड है, ये भी एक करंट लायबिलिटी है। तो ये दोनों क्या बन जाएंगे मेरे अक्रूड एक्सपेंसेस, और अक्रूड एक्सपेंसेस अदर रिसीवेबल्स के अंदर Balance Sheet के अंदर लाके लिख दिए जाएंगे। तो ग्यारह सौ प्लस छह सौ, सत्रह सौ बन जाएगा। इसके अलावा और कोई भी मेरे पास एक्सपेंस वो, अ, और कोई भी लायबिलिटी नहीं है करंट लायबिलिटी, तो मैं इन दोनों को आपस में ऐड करूंगा, ठीक है, और इन दोनों को आपस में ऐड करने के बाद इनका टोटल रिकॉर्ड करूंगा और इन दोनों को आपस में प्लस करके टोटल इक्विटी एंड लायबिलिटी निकाल लूंगा। अब जो मेरी टोटल इक्विटी एंड लायबिलिटी आएगी वो कैसे आएगी, इन दोनों को जब मैं प्लस करूंगा तो टोटल इक्विटी और लायबिलिटी आ जाएगी, और टोटल इक्विटी और लायबिलिटी मेरी बनेगी double one six seven eight zero की। एंड दैट्स इट, मेरा सवाल बैलेंस हो गया। मैंने यहां पे ऊपर देखो तो मेरी, अ, क-, टोटल एसेट्स कितने आ रहे हैं, डबल वन सेवन एट जीरो के, अ, double one six seven eight zero के, और टोटल इक्विटी एंड लायबिलिटी भी कितने की आ रही है, डबल वन सेवन एट जीरो की। तो इसका मतलब मेरी Balance Sheet बैलेंस हो चुकी है। तो इसको गौर से देख लीजिएगा। ये हमारा पार्ट है, अ, Income Statement, राइट, अ, पहला पार्ट, ये Income Statement दूसरा part, Statement of Financial Position पहला पार्ट, एंड स्टेटमेंट ऑफ, अ, वो Statement of Financial Position, अ, का दूसरा पार्ट। डन हो गई बात। तो आई होप कि ये वाला क्वेश्चन भी आपको पूरे तरीके से क्लियर हो गया होगा, एक एक पॉइंट आपके दिमाग के अंदर बैठ गया होगा। एंड दैट्स इट। आज हम इतना ही रखेंगे और हम इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर, और मजीद हम क्वेश्चंस करेंगे, और जितने लेंदी क्वेश्चंस करेंगे हमारे लिए उतने कॉन्सेप्ट ज्यादा क्लियर होंगे। तो हम बड़े-बड़े सवाल करेंगे, पूरे पूरे full fledge income statement Balance Sheet पूरी पूरी बनाएंगे, ठीक है, इंशाल्लाह ताला। So, uh, see you then, uh, in the next class. Till then, अल्लाह हाफिज।